इस वक्त हमारे साथ rita bahuguna joshi मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे। रीता जी, जिस तरह से मोदी सरकार टू जो चल रहा है, जो फ़िलहाल जो हालात बने हुए हैं, किस तरह से देखते हैं मोदी सरकार टू के ग्राफ को?
बहुत अच्छी चल रही है और मैं समझती हूँ इसमें जितने ऐतिहासिक फैसले लिए गए, सत्तर साल से जो फैसले लंबित थे और जो जनता में उद्वेलना पैदा कर रहे थे उनको सबको समाप्त कर दिया। इतना तेज़ काम तो कभी हुआ ही नहीं जितना इस बार हुआ, और वो इसलिए संभव हुआ क्योंकि जनता ने खुलकर और इतना स्पष्ट बहुमत भारतीय जनता पार्टी को दिया कि उन्होंने फिर उन अपने सारे वादों को पूरा करना शुरू कर दिया।
आर्थिक मंदी को, आर्थिक मंदी की आड़ में या फिर या कह लिया जाए कि नोटबंदी की आड़ में दोनों को जो है, दोनों को मुद्दा बनाकर सरकार को घेरने की हमेशा कोशिश विपक्ष की तरफ से जारी रही है, उसको, उसके ऊपर आप क्या कहना चाहते हैं?
आपने देखा कि अभी खुद ही इंडियन मॉनेटरी फंड ने कहा है कि डिमोनेटाइजेशन, और जितने भी विशेषज्ञ कहते हैं कि भले ही वो तात्कालिक कुछ उसमें संकट आया हो, परेशानी आई हो, पर लॉन्ग रन में बहुत फ़ायदा होगा। GST से तो फ़ायदा आपको ऑलरेडी नज़र आने लग गया है कि इस बारी आप देखिए कितना ज़्यादा धन उसमें लोगों का बचा, कंज्यूमर को तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, उपभोक्ता को। और अब GST धीरे धीरे वो भी रेगुलराइज हो रहा है, तो आसान भी हो रहा है व्यापारियों के लिए। तो थोड़ा ये, ये पीरियड था थोड़ा उलझन का, लेकिन अब उससे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इकॉनमी बढ़ेगी पूरे विश्व में। आज ही आप पढ़ लीजिए, पूरे विश्व में स्लो डाउन है, कोई अकेले भारत में नहीं है। लेकिन इसमें इन्होंने जो है वो धन को जनरेट करने के लिए, इनकम जनरेशन के लिए और बहुत सारा ऐसे काम किए हैं कि रोज़गार बढ़े और जो छोटे हमारे जो पूंजी लगाते हैं लोग, उनको फ़ायदा हो।
रीता जी, मैं ये भी जानना चाहूँगा कि मोदी सरकार के खासतौर से <clears throat> जो पहला टेन्योर के बाद जो दूसरा जो कार्यकाल है, उसमें टुकड़ा टुकड़ा गैंग बहुत स्ट्रांग पोजीशन में खड़ा होता दिखाई दे रहा है, विपक्ष उसको बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट कर रहा है और उसके बाद जो पूरा जो विकास को लेकर जो एजेंडा था सरकार का, वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रैक्शन की तरफ जाते हुए दिखाई देता है। तो क्या लगता है इस टुकड़ा टुकड़ा गैंग का या फिर जो भी इस तरह की जो भ्रांतियाँ फैल रही हैं प्रदेश देश के अंदर, उसके लिए किस तरह से चैलेंज से निपटने के लिए सरकार तैयार है?
इसके लिए पूरी तरह से विपक्ष जिम्मेदार है। विपक्ष चाहता है कि भारतीय जनता पार्टी को और एनडीए को फंसाएं दूसरे तरह के विषयों में, लेकिन हम अपने विकास के पथ से हटेंगे नहीं और इनसे भी मुकाबला अच्छे से करेंगे। हमको करने की जरूरत नहीं, जनता करेगी। क्योंकि आप ये स्पष्ट देख लीजिए कि जो कुछ हो रहा है वो एक मुट्ठी भर लोगों के ही बढ़ाने से हो रहा है। इसमें क्षेत्रीय पार्टियां जुट गई हैं, कांग्रेस जैसी जो राष्ट्रीय पार्टी है जो ख़त्म हो गई, समाप्त हो रही है, वो इसमें जुट गई है, और कुछ ऐसे तत्व जुट गए हैं जो चाहते ही नहीं है कि समाज में एकता रहे। हमको तो लगता है इसमें कुछ अलगाववादियों का, कुछ आतंकवादियों का, कुछ विदेशी हाथों का भी अब इसके अंदर प्रवेश प्रारंभ हो रहा है। तो ये सब इंजीनियर्ड है, ये स्वतःस्फूर्त नहीं है, ये ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है। और आ, महिलाओं को और बच्चों को आगे खड़ा करके उनको बैठाकर इस प्रकार का जो गंदा खेल हो रहा है, और इतने भद्दे और इतने राष्ट्र विरोधी नारे और बयान दिए जा रहे हैं कि आप देखिएगा कि इनको, इनका तो आंदोलन चलने वाला नहीं है, क्योंकि इसके
सरकार सरकार शांत क्यों है, डिफेंसिव कंडीशन में क्यों दिखाई दे रही है, एग्रेसिव क्यों नहीं है इस, इसके? क्योंकि चाहे वो नेशनल, एंटी नेशनल अगर कोई भी हो, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, उसके खिलाफ अभी तक सरकार के पास क्या पॉलिसी है? एंटी नेशनलिस्ट।
देखिए, हम लोग बहुत लोकतांत्रिक हैं और लोकतांत्रिक आपने देखा बोडो वालों, बोडोस के साथ समझौता हुआ। हम चाहते हैं समझौते से बात हो, देश के नागरिक हैं जो बैठे हैं धरने पे, उनका डेमोक्रेटिक राइट है विरोध करने का, पर जनता को असुविधा में डाल के नहीं। हम बात करने को तैयार हैं। आज कह दिया, बोला गया है कि भाई वार्ता कर लीजिए, तो जब वार्ता के सब मार्ग बंद हो जाएंगे तब हम सोचेंगे कि क्या करना है। वरना सरकार का काम होता है कि अपने जनता को या अपने जो देशवासी हैं उनको समझा बुझाकर और ट्रैक पे लाना, उनको बरगला दिया गया है। ये बार बार जो कहा जा रहा है कि मुसलमान निकाल दिए जाएंगे, अरे भाई नागरिकता देने का कानून है, लेने का कहाँ है? और ये विदेशियों के लिए है, जो विदेश से हिंदू आए, जो विदेश से मुसलमान आए, ये देश वालों से क्या मतलब? ना इस देश के हिंदू ना मुसलमान इससे प्रभावित हो रहे हैं। तो ये लोगों को उकसाया जा रहा है, भड़काया जा रहा है, ये चलेगा नहीं, लोग आखिरकार समझेंगे।
विपक्ष कहता है कि ये BJP का एक सेगमेंट है, एक एजेंडा है जो कि चाहती है कि वो विकास के मुद्दों से हटाकर लोगों को इस इस, इस तरह की एक्टिविटीज़ में, इस तरह की प्रतिक्रियाओं में जो है बिजी रखना चाहती है।
नहीं देखिए, हमने कश्मीर तीन सौ सत्तर पैंतीस से किया, अब उसके बाद वहाँ कितना त्वरित विकास शुरू हो गया है, वहाँ के स्थानीय निकायों के चुनाव हो गए, वहाँ पर ब्लॉक के, के चयन हो गए, चुनाव हो गए, वहाँ पर अब देखिए रोज़गार सृजन शुरू हो गया है, वहाँ पर अब ग्राम स्तर पर सबको धन डीबीटी कर दिया गया है, भेज दिया गया है, डायरेक्ट ट्रांसफ़र हुआ है, वहाँ पर काम शुरू हो गया है। तो अब सड़कें बनेंगी, टनल्स बनेंगे, वहाँ वहाँ पर पर्यटन का विकास होगा। तो हम जो कर रहे हैं वो सबके लिए है। और
लेकिन अगर हम अगर हम कश्मीर को इतना अच्छा कंडीशन में लेके जा रहे हैं तो वो कश्मीरी जो लोग शाहीन बाग में भी बैठे दिखाई दिए, वो कभी जो है जामिया में जो है प्रोटेस्ट करते हुए दिखाई दिए, वो लोग कौन है? वो कौन सा कश्मीर का सेगमेंट है?
ये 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 सब तो टुकड़ा टुकड़ा गैंग वाले हैं ना, जो चाहते हैं कि देश में अशांति रहे। इनके लिंकेजेस कहाँ हैं, इनकी मानसिकता क्या है? देखिए, कुछ लोग तो ऐसे हैं, कुछ दल भी ऐसे हैं जो बस यही चाहते हैं कि झगड़ा होता रहे और हमारी रोटी चलती रहे।
चलती रहे।
तो ये वो लोग हैं, दे आर नॉट नेशनलिस्ट. राष्ट्रवाद का भाव उनमें नहीं है। वो जिस तरह के नारे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में लगे, मुझे बड़ा कष्ट हुआ। बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, वहाँ के टीचर्स को रोकना चाहिए, मना करना चाहिए। वहाँ जो सेंसेन, कैसे आप कहते हैं इसकी कब्र बना देंगे, उसकी कब्र बना देंगे। भारत में ज़्यादातर लोग राष्ट्रवादी हैं और जब आप इस तरह की बात कहते हैं तो इस तरह के लोगों से लोग नाराज़ होते हैं। लेकिन सरकार की कोशिश इनको समझाएं, हम कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना चाहते, लेकिन अगर नहीं समझते हैं तो हम थोड़े दिन उनको मोहलत दे रहे हैं कि समझें, तो मुझे
चलिए, बात तो टुकड़ा टुकड़ा गैंग की होती है, लेकिन बात हम उन उन, उन संगठनों की भी करेंगे जो लोग हिंदूवादी संगठनों के नाम पर और ख़ासतौर से आरएसएस की आड़ में वो अपने आप को आरएसएस से जुड़ा हुआ बताकर कुछ तरह की इस तरह की घटनाएं भी जो है की हैं, चाहे वो जामिया में एक एक युवक पहुंच जाता है, जो गोपाल जो है पहुंच जाता है, वो उस तरह का खुलकर समर्थन करना, BJP इस पर कहीं ना कहीं अब मुझे लगता है कि बैकफुट पर है, कोई इस तरह का एक्शन नहीं है, तो क्यों इस पर जो है BJP मौका दे रही है विपक्ष को खुद को घेरने का?
नहीं, वो तो आपने जामिया में जो लड़के को बोला उसका तो मैं टीवी पे देख रही थी, कभी किसी दंगे वंगे में उसके किसी रिश्तेदार को चोट आई थी, उसका बदला लेने पहुंचा था, सब बोल रहा है वो।
हम्म।
एक इंडिविजुअल सर फिरा हो जाए उसके लिए आप पार्टी को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते।
लेकिन नाम तो वो राम भक्त अपना इस्तेमाल करता है, ये हमारे BJP की छवि के लिए तो कहीं ना कहीं नुकसान है।
करने इस देश के अस्सी प्रतिशत लोग राम भक्त हैं, क्या करेंगे आप? लेकिन उसने जो किया वो गलत किया, गैर कानूनी किया, वो पकड़ा गया, उसके ऊपर दफाएं लगेंगी, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। और चाहे वो आरएसएस हो चाहे भाजपा हो, सबने कह दिया है कि गैर कानूनी काम करने वाले का कोई ताल्लुक पार्टी से नहीं है।
नहीं होना। बिल्कुल। तो ये हमारे साथ ही rita bahuguna joshi जो खास तौर से जहाँ पर सामने रखा गया कि जो टुकड़ा टुकड़ा गैंग है, तमाम जो लोग हैं जो भारत में केंद्र सरकार की छवि को ख़राब करने की कोशिश करते हैं, उनके पास निपट, उनके सरकार के पास उनसे निपटने का पूरा एक ग्राफ है, एक पूरा पैरामीटर्स है जिसके लिए वो तैयार है। कैमरामैन अरब के साथ मैं विवेक पाठक, Jansatya news, Delhi.